Hello everyone, myself Rajat Singh, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good and good evening once again सभी को। अनंत, श्याम, शिवानी, सभी लोगों का वेलकम है। जल्दी से जल्दी सभी लोग आ जाइए। डेली अपन surveying की क्लास करते हैं। surveying की क्लासेस जो है होती हैं आपकी मॉर्निंग में 10 बजे से ही होती हैं, क्योंकि आज एनालाइज़र था इसलिए आपकी क्लास जो है इवनिंग में रखी गई। और आज हम कुछ क्वेश्चंस ही करेंगे। आज इस surveying में ऑलमोस्ट surveying आपकी फिनिश हो चुकी है। इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोग सर्वे के कुछ क्वेश्चंस करेंगे और उसके बाद एक लेक्चर और surveying का होगा जिसमें हम आपको थोड़े लाइट पूरा का पूरा समझाएंगे नेक्स्ट लेक्चर में, राइट। तो एक बार सभी लोग जल्दी से जल्दी जुड़ जाओ यार, शेयर कर दो ग्रुप्स वगैरह में सेशन को ताकि सभी लोग आ जाएं। उसके बाद स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आई होप सभी को मेरी आवाज़ आ रही होगी आप लोगों को। ओके, चलिए, welcome Ranjay, Manish, good evening. फटाफट स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जो भी न्यू स्टूडेंट हैं बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कंटिन्यूस क्लासेस लेनी है पेड बैचेस में, टेक्निकल नॉन टेक्निकल कंप्लीट अगर आपको कवर करना है तो यू शुड ज्वाइन। आपको civil engineering पैक ही, महापैक ही ज्वाइन करना चाहिए अगर आपकी ब्रांच सिविल है तो, जिसमें आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। इनफैक्ट जितने बैचेज जो चल रहे हैं, जो अपकमिंग बैचेज हैं वो भी सारे के सारे बैचेज की एक्सेस मिलती है इसमें, लाइव क्लासेस के साथ साथ उनकी रिकॉर्डेड वीडियोस भी, टेक्निकल नॉन टेक्निकल सभी क्लासेस, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में, that to in 2900 rupees 6 month के लिए और 3500 rupees for 12 month validity, right. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। वेलकम श्याम, मनीष, सभी लोग। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और देखो इस बैच को ज्वाइन करना है, एनरोल करना है किसी को भी, तो ये कूपन कोड है, इसको यूज़ करना, you will get the discount, maximum discount आपको इस कूपन कोड के थ्रू मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, ज्वाइन करके अपनी क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं। ये है क्वेश्चन पहला। क्वेश्चंस हमने अलग अलग सेशन में भी करे हुए हैं। आज चूंकि surveying के सोचा मैंने कि कुछ क्वेश्चंस ही कराऊं, क्योंकि नाइट का सेशन है, मॉर्निंग में क्लासेस होती हैं, बहुत सारे बच्चों को पता है। तो आज कुछ क्वेश्चंस करते हैं, जो क्वेश्चंस कर चुके हैं बहुत पहले, उनमें से ही कुछ क्वेश्चंस हैं, लेकिन आपको देखना है, पार्टिसिपेट करना है, कितने क्वेश्चंस का आप लोग जवाब दे पाते हो। आज करेंगे कुल मिला के 35 क्वेश्चन और देखता हूँ कितने लोग सभी क्वेश्चंस का जवाब देते हैं फटाफट। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, पढ़िए और बताइए इसका answer. To determine the length of a bridge proposed to build across a wide river, the surveying method of choice would be. Which method of surveying is adopted to determine the length of the bridge proposed to build across a river? एक वाइड रिवर है, चौड़ी नदी है, उसके अक्रॉस ब्रिज बनाना है, उसके लिए हम कौन सा मेथड यूज करेंगे? टेकोमेट्री, चेन surveying, हाइड्रोग्राफिक surveying या triangulation? Which one is correct? फटाफट बताइए।
Which one of the following is correct? यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं टेकोमेट्री, बिल्कुल A option is correct. Ranjay, Manish, बिल्कुल, प्रसन्नजीत, शिवानी, बिल्कुल A option is correct. Next, heliograph is a type of, heliograph क्या है? Is a type of instrument used for recording the movement of the sun. Sun के मूवमेंट को रिकॉर्ड करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट है। Instrument use for contouring an area, electronic distance measuring device, sun signal used in triangulation work. Which one of the following is correct? कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये आपको बताना है। नहीं, प्रोफेशनल बुक में कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं, मैं भी हूँ। D option is absolutely correct. Sun signal used in triangulation work. Sun signal का यूज करते हैं हेलियोग्राफ में, एक ऑप्टिकल रेडिएशन के लिए वहाँ पे एक प्लेट लगी होती है गोल सी, ट्राइपॉड पे उसको सेट कर देते हैं। D option is absolutely correct, sun signal used in triangulation work. Next, अगला क्वेश्चन देखें आप लोग। The map projection in which the angle between any pair of short line is represented correctly is called. जल्दी से बताइए, अच्छे क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे, और इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। The map projection in which angle between any pair of short line is represented correctly. Map projection बोल रहा है in which the angle between the pair of any short line represented correctly is the conformal map, conformal projection बोलते हैं इस मैप को, उस पे जो प्रोजेक्शन डालते हैं उसको हम कॉन्फॉर्मल प्रोजेक्शन बोलते हैं। A option is absolutely correct, here A option is right. Next, और आप लोग से उम्मीद कर सकता हूं कि आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर भी करेंगे, मूक दर्शक बन के केवल देखना या सुनना नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन शुभम देखिए, शिवानी, मनीष, सभी लोग। इफ एंगल, इफ एंगल नहीं है ये यहाँ पे, if L, if L is the measured length of a line then the compensating error are proportional to. If L is the measured length, यहाँ पे L लिखा हुआ है, ये L है, this is L. If L is the measured length of a line then the compensating error are proportional to, compensating error are proportional to the root of the length, ठीक है, A option is correct. Measured length में proportional to under root of L. If h is the difference in height between the end points of the chain line L, जानबूझ के क्वेश्चन थोड़ा हट के लाया हूँ इसलिए क्योंकि क्वेश्चंस ऐसे भी कभी कभार देखने को आपको मिलते हैं, इसलिए हमें करना जरूरी है। If the difference in the height between the end points of the chain line is L and the slope correction is approximately, for this line whose length is L, you have to find the slope correction. Slope correction आपको निकालना है, आपको बताना है which one is correct. Option number A दिया हुआ है two H cube upon L square, two H square upon L, H upon, H upon two L और H square upon two L. आप सभी को पता है कि it is equal to H square and upon two L, and आपको ये भी पता होगा कि slope correction is always negative, that's why हम लोग इसको सी स्लोप को इस तरीके से लिखते हैं H square upon two L. Clogging of chain rings with mud introduce, clogging chain ring जो फंस जा रही है कीचड़ में उसकी वजह से क्लॉग हो गई हैं, उसकी वजह से जो ऑप्शंस दिए हुए हैं ऑप्शंस में से आपको बताना है positive cumulative error, compensating error, negative cumulative error, all option are correct. जल्दी से बताइए, एरर पूछा है आपसे, है ना। आपको पता है कि क्लॉग आउट चेन की चेन जो होंगी उनके रिंग्स क्लॉग हो जाएंगी, फंस जाएंगी, सिकुड़ जाएगी, तो चेन की लेंथ कम हो गई। चेन की लेंथ कम होती है तो करेक्शन क्या होता है, करेक्शन नेगेटिव होता है। चेन की लेंथ श्रिंक हो रही है तो, तो करेक्शन नेगेटिव, तो एरर क्या हो जाएगा, एरर पॉजिटिव। और क्या ये एरर बार बार देखने को मिलेगा? बिल्कुल देखने को मिलेगा। यहाँ चेन रखे उसके बाद फिर चेन रखोगे तो वो एरर फिर देखने को मिलेगा, फिर चेन रखोगे तो फिर देखने को मिलेगा। मतलब जितनी बार चेन को रिपीट करेंगे उतनी बार आपको ये देखने को मिलेगा। दैट्स वाई इसको हम बोल सकते हैं it is positive cumulative error. Positive होगा और क्यूमुलेटिव मतलब आपस में जुड़ता जाएगा। ए ऑप्शन इज करेक्ट। यहाँ पे ए ऑप्शन आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। नमस्ते गोरखपुर जवान। The maximum length of the offset depends on, offset की मैक्सिमम लंबाई किस पे डिपेंड करती है ये आपको बताना है। Length of the tape, importance of the object, nature of the ground या फिर scale of the map. It depends upon the scale. Scale पे डिपेंड करती है कि मैप पे जो हमने स्केल यूज करा है वो स्केल कैसा है, ठीक है। It depends on the scale of the map. B option is absolutely correct, right. कितनी बार बताऊंगा शिवानी, कंपनसेटिंग, क्यूमुलेटिव। कंपनसेटिंग मतलब जो एरर घट रही हैं या फिर उसमें ऐड नहीं हो रही हैं, सेपरेटेड हैं। क्यूमुलेटिव मतलब जिनका एडिशन हो रहा है बार बार, सेम टाइप की रिपीटेटिव एरर है जिनका नेचर अगर सेम है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव, ऐसा नहीं कि कभी पॉजिटिव हो जा रही है कभी नेगेटिव हो जा रही है। एक ही नेचर की चाहे नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो तो उसका नेचर सेम होगा तो वो एरर क्या होगी, क्यूमुलेट होगी, जमा होती जाएगी, जुड़ती जाएगी, राइट, ठीक है। Scale of the map is correct. The smaller angle made by the survey line with a true meridian is known as. The smaller angle made by a survey line with true meridian is known as. जल्दी से बताइए।
सर्वे लाइन से, सर्वे लाइन से ट्रू मेरिडियन से सर्वे लाइन का एंगल, ट्रू मेरिडियन से जो एंगल बनता है उसको जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रू बेयरिंग बोलते हैं। स्मॉलर एंगल मेंशन कर दिया, यानी कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एजीमुथ की, and this term is known as azimuth. बिल्कुल option B option is correct. आपको पता है कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर मेजरमेंट हम करेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पे तो स्मॉलर की बात ही नहीं करेंगे, जहाँ भी लाइन जाएगी वहाँ से हम लोग होल सर्कल बेयरिंग सिस्टम में इस तरीके से मेजरमेंट करेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे ट्रू बेयरिंग। लेकिन अगर बात करें स्मॉलर एंगल की तो यहाँ पे हम लोग ये भी मेजरमेंट कर सकते हैं, and that's why it is known as azimuth. Azimuth भी हम लोग मेरिडियन से ही मेजर करते हैं, ट्रू मेरिडियन से ही। B option is absolutely correct. Next, the graduated ring, the graduated ring of a prismatic compass has its zero at. Prismatic compass में जो ग्रेजुएटेड रिंग होता है उसका जीरो कहाँ होता है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताओ। द ग्रेजुएटेड रिंग, ये पूछा है, the graduated ring of a prismatic compass has its zero at south, east, west और नॉर्थ। पहली बात इतना समझ लो कि साउथ पे चाहे प्रिज्मेटिक कंपास हो चाहे सर्वेयर कंपास हो, दोनों का जीरो होता है, ठीक है। बस उसमें क्या होता है, 90 वाला जो होता है ऑपोजिट हो जाता है उसमें। यहाँ पे पूछ रहा है प्रिज्मेटिक कंपास का, तो ये आप बता सकते हो साउथ पे जीरो होता है, बिल्कुल करेक्ट है। जीरो के बाद फिर 90, फिर 180, फिर 270, इस तरीके से आता है। बिल्कुल ये option is correct. The ratio of curvature effect to that of refraction, curvature to refraction का ratio, again one of the simplest question. The ratio of curvature effect to that of refraction, आप सभी को पता है कि कर्वेचर करेक्शन अगर सीसी है तो रिफ्रैक्शन करेक्शन जो सीआर होता है it is equal to modulus of CC divided by seven, one by seventh of the CC. और ratio of curvature to that of refraction पूछा है, दैट इज सेवन हो जाएगा, सेवन ऊपर चला जाएगा, ये B option, D option, D option is absolutely correct, seven. Next question, next question पढ़िए। In leveling, the effect of refraction may be taken as dash of that due to the curvature. In leveling, effect of refraction may be taken as dash of that due to curvature. 1/7, 1/2, 1/3, 1/5. बड़ा ही आसान है, रिफ्रैक्शन का इफेक्ट अभी हमने डिस्कस करा। 1 by seventh that of curvature, 1 by seventh that of curvature, curvature का 1/7 होता है।
Okay, next, in plane table the intersection method is preferred when the object is to be plotted are. In plane table intersection, intersection method अभी डिस्कस करा था हमने, आप सोच के बताइए जल्दी से। At large distance, at small distance, at large distance with high trees, at any distance, जल्दी से बताइए। ये कुछ लोग यहाँ पे ना सी में और ए में कंफ्यूज होंगे। आपको ये तो पता है कि लार्ज डिस्टेंस होता है जिसमें डिस्टेंस का मेजरमेंट नहीं कर पाते हम लोग इजीली, वहाँ करते हैं। अब यहाँ पे लिख दिया हाई ट्रीज, क्या ये बताओ हाई ट्रीज होंगे तो क्या देख पाओगे क्या पॉइंट को? विजिबिलिटी तो होनी चाहिए ना, विजिबिलिटी होनी चाहिए उन पॉइंट्स के बीच। A option is correct, A option is correct. To minimize the error in fly levelling, इस क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का जवाब दें आप लोग फटाफट, जितने भी लोग देख रहे हैं। बिल्कुल अनंत, प्रसन्नजीत, रंजय राज, चंदन, शिवानी, गोरखपुर जवान, Shubham Gaur, Avinash. To minimize the error in fly levelling ये पूछा है। क्या ऑप्शन है? Reduce level of the staff station should be equal, the instrument should be at equal distance from the staff station. बिल्कुल इंस्ट्रूमेंट को दोनों से बीच में रख देते हैं, दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे, ताकि एरर जो हो जाए जिधर क्यूमुलेट, एक तरफ अगर पॉजिटिव है एक तरफ नेगेटिव है, दोनों मिलके कंपनसेट हो जाए। B option is absolutely correct here, B option is correct. The alidade is used in, alidade का यूज हम कहाँ करते हैं? बहुत ही साधारण सा क्वेश्चन है, और क्यों करते हैं ये आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। इनएसेसिबल है मतलब वहाँ पे आप जाके मेजरमेंट नहीं कर पा रहे हो यार। इनएसेसिबल मतलब इनविजिबल नहीं होना चाहिए, विजिबल होना चाहिए, दिखना चाहिए, तभी तो देखोगे प्लेन टेबल से। Chain survey, plane table survey, compass survey, theodolite survey, and you know it very well, plane table survey. Alidade को हम लोग प्लेन टेबल सर्वे में यूज़ करते हैं। किस लिए यूज़ करते हैं? एलिडेड से हम क्या करते हैं जल्दी से बताइए। साइटिंग करते हैं और साथ साथ में उसकी प्रॉपर स्केलिंग करके हम लोग ड्रॉ भी कर लेते हैं मैप पे उसके अलोंग लाइन, ठीक है। Next, the sensitivity of bubble tube can be increased by, जल्दी से बताइए। Sensitivity of bubble tube, sensitivity पूछा है यहाँ पे, सेंसिटिवनेस नहीं। Sensitivity of the bubble tube, sensitivity of the bubble tube can be increased by, अल्फा का फॉर्मूला क्या था? एल अपॉन आर था ना, आर के inversely proportional. Which one is correct? The sensitivity of bubble tube can be increased by increasing the diameter, increasing the diameter of the tube, increasing the radius of the curvature, increasing the length of the tube, none of the above. Which one is correct? B option को लॉक कर दें। इनवर्स रिलेशन होता है सेंसिटिविटी और सेंसिटिवनेस में, ये आपको पढ़ा रखा है मैंने पहले भी, ठीक है। बी ऑप्शन को लॉक कर दो। Reciprocal leveling is done when, reciprocal leveling is done when, reciprocal leveling is done when ground is uneven, ground is flat, balancing of site is not possible, none of the above. Which one is correct? जल्दी से बताइए। यहाँ पे हम लोग रेसिप्रोकल लेवलिंग तब करते हैं जिस केस में आपके पास बीच में कोई ऐसा पोर्शन हो जहाँ पे सरफेस बहुत ज़्यादा डीप हो, पॉन्ड हो, रिवर हो, ऐसे केसेस में हम लोग करते हैं जहाँ पे साइटिंग हो सके, साइटिंग हो सके, लेकिन वहाँ पे जाके आप मेजरमेंट नहीं कर पा रहे हो। That's why we have to use reciprocal levelling. Reciprocal levelling का यूज हम लोग तब करते हैं जहाँ पे बीच में कोई लार्ज रिवर आ जाए, रिवर के दोनों एंड पे आपको लेवल्स मेजर करने हैं और आप बीच में आप कोई भी स्टाफ वगैरह सेट नहीं कर पा रहे हो, तो इस केस में तो यहाँ पे आपका बेटर ऑप्शन जो होगा, ग्राउंड इज अनइवन या फ्लैट, ये सब रीज़न नहीं है। मेन फैक्टर लार्ज डिस्टेंस पे दो पॉइंट होने चाहिए, इंटरविजिबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन बीच में आप जाके मेजरमेंट नहीं कर सकते हो। यहाँ पे none of the above correct होगा, ये ऑप्शन है। Refraction correction, refraction correction completely eliminates the curvature correction. क्या refraction correction completely eliminate the curvature correction पूरी तरीके से करता है? नहीं, पार्शियली एलिमिनेट करता है, क्योंकि आपको पता है कि सी आर की वैल्यू जो होती है वो माइनस में होती है और इसी का प्लस में वन बाई सेवेंथ सी सी होता है, ठीक। सॉरी, सी सी की वैल्यू अगर जो है, सी सी की वैल्यू माइनस में होती है, ये सी आर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाता है, ये जैसे माइनस सी सी है तो ये सी सी का मॉडुलस और उसका वन बाई सेवन टाइम्स होगा, तो ये पूरी इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो ये पूरी तरीके से जीरो तो नहीं होगा, कुछ कम जरूर हो जाएगा, होता भी है point zero six seven three D square हो जाता है, है ना। पॉइंट सेवन एट इसकी वैल्यू अगर बात करें, सी सी की वैल्यू बात करें तो point zero seven eight five D square होती है माइनस टाइम्स में, और सी आर की वैल्यू की बात करें तो plus point zero one one टू डी स्क्वायर हो जाती है। इन दोनों को जोड़ते हैं तो आता है minus point zero six seven three D square. आप सभी लोगों को पता है पूरी तरीके से एलिमिनेट नहीं हुआ। Partially eliminate the curvature correction, B option लिखा हुआ है। क्या सही लिखा हुआ है बी ऑप्शन? बिल्कुल सही लिखा हुआ है। पार्शियली तो एलिमिनेट कर ही रहा है ना, दोनों जुड़ के थोड़ा सा तो कम हो गया ये वैल्यू। कर्वेचर करेक्शन की वैल्यू जो इतनी थी ये थोड़ी तो कम हो गई, तो बी ऑप्शन है एब्सोल्युटली करेक्ट। ये क्वेश्चंस ईएससी लेवल के ही हैं बेटा चंदन, ठीक है। मज़ा आने की बात कर रहे हो तो मज़ा तो आपको हर लेवल में आएगा, बशर्ते आपने वो सब्जेक्ट पढ़ा हो, ठीक है। अच्छे से पढ़े होगे तो छोटे क्वेश्चंस बड़े क्वेश्चन नहीं। अभी आपको आज कराया मैंने यूपीपीएससी के क्वेश्चंस अभी छः बजे वाले सेशन में, बिल्कुल लगातार दो घंटे का सेशन था, तो उसमें आपने सेशन करा और सेशन में देखा क्वेश्चंस, छोटे क्वेश्चंस भी होते हैं हर सेशन में, वो आते हैं एग्जामिनेशन में भी आते हैं। The following consecutive readings were taken with a dumpy level, this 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 is, ये सारी की सारी रीडिंग है, right. The instrument was shifted after the third and fifth reading. The readings इतना एंड इतना रिस्पेक्टिवली रिप्रेजेंट्स। इन दोनों रीडिंग अगर तीसरे और पांचवें रीडिंग के बाद इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट किया जाता है, तो ये दो रीडिंग जो लिखी हुई है इनको हम क्या बोलेंगे ये पूछा है। ये तो पहली रीडिंग ये है, देखिए यहाँ पे ये कौन सी रीडिंग है, ये फोर्थ रीडिंग है। तो ये देखो यहाँ पे लिखा the instrument was shifted after third, तीसरे के बाद शिफ्ट कर दिया गया। तीसरी रीडिंग कौन सी मिली आपको, पहली, दूसरी, तीसरी, इसके बाद इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट कर दिया गया। ये जो मिलेगा अब क्या कहलाएगा, पहली रीडिंग हो जाएगी, ये बैक साइड कहलाएगा। फिर उसके बाद जो रीडिंग मिली अब आपका इंटरमीडिएट साइट होगा, ये इंटरमीडिएट साइट होगा, और लास्ट वाला यहाँ पे फिर शिफ्ट कर दिया इंस्ट्रूमेंट को आपने, तो ये फिर ये फोर साइट हो जाएगा और ये आपका फिर से बैक साइड हो जाएगा। तो पांचवें पे भी शिफ्ट कर रहे हो ना, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इसके बाद फिर शिफ्ट कर रहे हो, अच्छा ये वाला हो जाएगा, ये फोर साइट हो जाएगा, ये वाला आपका फिर से बैक साइड हो जाएगा। तो दो बार शिफ्ट हो रहा है, was shifted after the third and fifth reading. दो रीडिंग है 2.395, ये वाली क्या हो जाएगी, इसको तो बोल देंगे फोर साइड बोल देंगे क्योंकि पहले वाले स्टेशन से लास्ट रीडिंग है, और ये वाली क्या कहलाएगी, बैक साइड रीडिंग। तो foresight and back sight A option correct हो जाएगा, ये ऑप्शन को लॉक कर दिया जाए। अनिल सिंह राणा ले लिया आपका नाम, ठीक है श्याम कर दूंगा, कोई बात नहीं नेहा, दे रहा है दुरुस्त है। चलिए अटेंड कीजिए, आंसर कीजिए फटाफट। द करेक्शन फॉर रिफ्रैक्शन, जल्दी से बताइए, the correction for refraction as applied to the staff reading is, the correction for refraction as applied to staff reading is. यही देखो कितना सिंपल साधारण क्वेश्चन है। रिफ्रैक्शन करेक्शन से आपको पता है कि यहाँ पे माइनस तो नहीं आएगा यार, उड़ा दो इनको।
प्लस आएगा, कितना आएगा, D square upon two R तो आपका आता है, किसकी वैल्यू आती है आपके, जो आपका कर्वेचर करेक्शन है माइनस टाइम्स आती है, कर्वेचर करेक्शन सी सी कितना आता है, यहाँ पूछ लिया रिफ्रैक्शन पॉजिटिव करके इसका one by seven times, A option is correct, A option is correct. If the horizontal distance between the staff point and the point of the observation is d, then the error due to the curvature of the earth is proportional to. फटाफट बताइए। If the horizontal distance between the staff point and the point of the observation is d, then the error due to the curvature of the earth is proportional to. 18 एक बार और, 18 क्वेश्चन एक बार और बोल रहे हैं। देखो मैं समझा देता हूँ, 18 क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल सा है यार, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखो यहाँ पे ये रीडिंग्स हैं, पहली रीडिंग जो होगी ये बैक साइड, दूसरी रीडिंग होगी इंटरमीडिएट साइट, तीसरी रीडिंग जो होगी ये फोर साइट बोल दिया। क्यों? क्योंकि तीसरी रीडिंग के बाद इंस्ट्रूमेंट को हमने शिफ्ट कर दिया। जैसे इंस्ट्रूमेंट शिफ्ट करते हैं फिर से जो पहली रीडिंग मिली बैक साइट, दूसरी रीडिंग मिली ये आपकी फोर साइट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये पांचवा हो गया शुरुआत से, एक दो तीन चार पाँच, ये पांचवा हो गया ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ और फिफ्थ, पांचवे के बाद फिर शिफ्ट हो रहा है, तो इसके बाद शिफ्ट हुआ तो ये वाला फिर से क्या हो जाएगा बैक साइट, और ये वाला हो जाएगा फोर साइट। सबके बारे में लिख दिया मैंने आपको, अब जो पूछा है वो देख लो। ये पूछा है ये क्या है फोर साइट, फोर साइट, ये पूछा है ये क्या है बैक साइट, बैक साइट, लगा दो एक को टिक, क्लियर है। The horizontal distance between staff point and the point of observation is d, then the error due to the curvature of the earth, curvature of the earth is proportional to. बड़ा ही फिर से वही क्वेश्चन बार बार घुमा फिरा के, अभी आपने ये देखा था यहाँ पे, it is proportional to d square inversely proportional to r, proportional to d square, C option is correct. Next, the type of surveying which requires the least office work is, कौन सी surveying है जिसमें हम लोग सबसे कम ऑफिस वर्क करते हैं? ऑब्वियस सी बात है जिसमें साइटिंग प्लॉटिंग सब फील्ड पे ही कर लोगे उसी में ऑफिस वर्क कम होगा, and that should be plane table surveying. Plane table surveying होना चाहिए, बी सी ऑप्शन। लेकिन इसमें एरर्स जो होती हैं वो मैक्सिमम हो जाती हैं। भाई ऑफिस में काम नहीं करोगे, सब काम फील्ड पे ही करोगे तो एरर तो गलतियां तो होंगी ही, टाइम बचाओगे कहीं तो गलतियां तो होंगी ही, उसमें चेक नहीं कर पाते हो आप लोग प्रॉपर एंगल से।
Next, intersection method of detailed plotting is most suitable for. यहाँ पे ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। Intersection method of detailed plotting is most suitable for. Detailed plotting के लिए इंटरसेक्शन मेथड कहाँ सुटेबल होगा? हिली एरियाज में ना, हिली एरियाज में ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगी डिस्टेंस मेजरमेंट की। वहाँ पे आपको दिखाई तो देंगे पॉइंट्स, लेकिन आपको डिस्टेंस मेजर नहीं कर पाओगे। That's why C option is correct. Urban rural से कोई मतलब नहीं है, प्लेन एरिया में कोई इंटरसेक्शन यूज़ करने की आवश्यकता नहीं है, फॉरेस्ट में कर नहीं सकते पेड़ पौधों के कारण, हिली एरिया बचा यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। Three point problem can be solved by, three point problem can be solved by tracing paper method, Bessel's method, Lehmann's method, all of the above. ये सारे के सारे ही मेथड्स यूज किए जाते हैं तो सॉल्विंग द थ्री पॉइंट प्रॉब्लम, ठीक है। All option are correct. Question number thirty third का, ट्वेंटी थर्ड का डी ऑप्शन इज करेक्ट। अगला, the two point problem and the three point problem are the method of, the two point problem and the three point problem are the method of resection, orientation, traversing, resection and orientation. Which one is correct? जल्दी से बताएं आप, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? The two point problem and three point problem are the method of, फटाफट, resection and orientation. D option correct है। कुछ लोग केवल रिसेक्शन लगेगा, यहाँ पे पहले भी करा चुका हूँ, क्वेश्चन आया भी है, रिसेक्शन एंड ओरिएंटेशन दोनों में ही, ओरिएंटेशन में भी प्रॉब्लम आती है जिसको हम लोग करेक्ट करते हैं। पोजीशन के साथ साथ ओरिएंटेशन भी तो फिक्स करते हो, बिल्कुल यहाँ पे D option is correct. Bowditch rule is applied to, Bowditch rule, transit rule, axis method, ये सब मेथड आपको पढ़ाए थे। ग्राफिकल मेथड कहाँ पे क्लोजिंग एरर को रिमूव करने के लिए, यहाँ पे बताइए विच वन इज करेक्ट, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। A close traverse for adjustment of closing error, option ही दे दिया यहाँ पे जो बोला मैंने, देखो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, B option. Question number twenty fifth का B option is absolutely correct, right, okay. चलिए नेक्स्ट जवाब दीजिए, देखता हूँ कौन जवाब देता है। The angle between the prolongation of the preceding line and the forward line of the traverse is called, जल्दी से बताइए इसका जवाब, देखता हूँ कौन देता है। एंगल बिटवीन प्रोलॉन्गेशन, किसी लाइन को इस तरीके से मान लो कोई ट्रेवर्स है, तो angle between prolongation of the preceding line and the forward line, किसके किसके बीच में?
प्रोसीडिंग मतलब बढ़ाने पर, किसी लाइन को बढ़ा रहे हैं और उसके आगे वाली लाइन के बीच का एंगल, इस एंगल को हम क्या बोलते हैं? एक ट्रेवर्स था ए बी सी इस तरीके से, तो एक लाइन को हमने आगे बढ़ा दिया और उसके फॉरवर्ड लाइन से एंगल जो होगा इसको डिफ्लेक्शन एंगल बोला जाता है, राइट। कितने लोगों ने सही जवाब दिया इसका? शिवानी, मनीष, कमल, रजनीश, स्नेहा, प्रसन्नजीत, मनीष बिल्कुल करेक्ट है, ऐश्वर्या करेक्ट, श्याम आपका भी करेक्ट है। Next, horizontal distance obtained by the tachometric observation. Horizontal distance obtained by the tachometric observation. Required slope correction, required tension correction, required slope and tension correction, do not require slope and tension correction. Horizontal distance obtained by the tachometric observation. Tachometric observation से जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस आपने मेजर किया है, क्या उसमें स्लोप वगैरह करेक्शन की जरूरत पड़ेगी क्या, टेंशन करेक्शन क्या चेन से मेजरमेंट कर रहे हो, नहीं कर रहे हो ना, तो do not required slope and what tension correction. D option is absolutely correct. Next, overturning of vehicle on a curve can be avoided by using. किसी व्हीकल की ओवरटर्निंग हो रही है कर्व पे, पलट जा रही है, तो उसको हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं, ये पूछा है इसमें। Overturning of vehicle on a curve can be avoided by compound curve, vertical curve, reverse curve, transition curve. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है। We have to provide the transition curve between the curved road and straight road to avoid the overturning, sudden jerk. इन सबको अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या प्रोवाइड कराते हैं, ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कराते हैं, right. D option is absolutely correct. D option इसको प्रोवाइड कराने से क्या होता है, स्ट्रेट रोड और कर्व रोड के बीच में अगर हमने एक ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करा दिया अगर, जिससे यहाँ पे इनफाइनाइट जो रेडियस थी इसको हमने आर रेडियस में रिड्यूस किया, यहाँ पे आर रेडियस हो रही है, तो धीरे धीरे ग्रेजुअली रिडक्शन करते हैं ताकि व्हीकल जो यूज़ कर ड्राइवर ड्राइव कर रहा होगा उसकी वेलोसिटी भी ग्रेजुअली क्या कर सके, डिक्रीज कर सके, और उस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अचानक से सडनली ना आए, M V square by R की वैल्यू, सडन जर्क ना लगे, ओवरटर्निंग ना हो, ठीक है, डैमेज ना हो व्हीकल का, इसलिए हम लोग प्रोवाइड कराते हैं ये transition curve. If the degree of the curve is 1 degree then the radius of the curve equal to, अगर डिग्री ऑफ कर्व 1 डिग्री है then the radius of the curve is equal to, जल्दी से बताइए। आर का फॉर्मूला आप लोग को पता होगा।
श्याम पीपीएससी के लिए आपको क्वेश्चंस जो लगा रहे हो सफिशिएंट है, बाकी सिलेबस ओरिएंटेड भी थोड़ा बहुत आपको पढ़ना पड़ेगा। बाकी आपको मैं क्या बोलूँ अभी, कौन कौन सी बुक लगाया है आपने, बोला है आपने कौन कौन सी प्रोफेशनल बुक के सभी ऑब्जेक्टिव लगा लिए हैं, उसी को रिवाइज करो। क्वेश्चंस लगाना अच्छी बात है, क्वेश्चंस लगाने के बाद उसको कंटेन रखना, अपने दिमाग में उसको बनाए रखना, ये बहुत टफ काम होता है। ये तभी हो सकता है पॉसिबल जब आप कंटिन्यूअस रिवीजन कर रहे हो। अगर रिवीजन में आप ब्रेक दे रहे हो तो वो चीज़ें दिमाग से चली जाती हैं और आपको लगता है कि मेरा दिमाग कमज़ोर है। ये सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता है। मैं आपको कंटिन्यूसली पढ़ा रहा हूँ इसलिए मेरा रिवाइज भी होता रहता है। एक बैच में एक सब्जेक्ट खत्म होता है, दूसरे बैच में स्टार्ट हो जाता है, तीसरे बैच में स्टार्ट हो जाता है, चौथे बैच में स्टार्ट हो जाता है, पाँचवें में स्टार्ट हो जाता है, इस तरीके से चलता रहता है। रिवीजन प्रोसेस में बना रहता हूँ मैं। आपके साथ क्या होता है, आपने एक बार पढ़ा, आपने छोड़ दिया, इस तरीके से अगर आप करोगे तो आपको प्रॉब्लम होगी, बिल्कुल होगी। कल होगी थोड़े लाइट वाली क्लास। यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा आपका? आंसर 1720, बिल्कुल 1720, बी ऑप्शन इज करेक्ट, क्योंकि आपको पता है R is equal to 1720 upon D degree. Degree आपको 1 डिग्री दिया हुआ है तो 1 रख दोगे वहाँ पे, आर की वैल्यू 1720 मिल जाएगी। यहाँ पे अलग अलग चेन, जब 30 मीटर चेन को कंसिडर करते हैं तो यही फॉर्मूला हम लगाते हैं, राइट। लिखिए इसको जल्दी से फटाफट। Next question number 30। Thank you so much Manish. बिल्कुल रिवीजन के प्रोसेस में बने रहो, कोई भी बुरी बात नहीं है। अगर आपने ठाना है कि मुझे निकालना है JE एग्जामिनेशन, AE examination या कोई सा भी इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन, कोई भी, देखो हर जगह मेहनत है। कोई ये सोचे कि सर उस एग्जामिनेशन में कम मेहनत है, उस एग्जामिनेशन में कंपटीशन कम है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर एग्जामिनेशन में लगभग लगभग बराबर कंपटीशन है। अगर आप अपने को इस एग्जामिनेशन में नहीं देख पा रहे हो कहीं, तो आप ये मत उम्मीद करो कि उस एग्जामिनेशन में तो बच्चे आसानी से हो जाते हैं, वो एग्जामिनेशन बहुत इजी है या टफ है, ऐसा कुछ नहीं है। कंपटीशन इक्वल है, मेहनत हर जगह करनी है। यहाँ पे मेहनत करना थोड़ा सा इजी आपके लिए इसलिए है कि पहले से आप कुछ चीज़ें पढ़े हुए हो, नए फील्ड में जाओगे सब कुछ नया मिलेगा। मना नहीं कर रहा हूँ कि ना जाओ, जाने वाले जा, जाते हैं, जाइए, लेकिन आपको लगता है कि बिल्कुल नहीं पल्ले पड़ती इंजीनियरिंग तो फिर जाइए आप। लेकिन आपको लगता है कि नहीं चीज़ें आप समझ पा रहे हो, बिल्कुल पढ़ो, मेरा यही कहना है।
An upgrade of 1.5% is followed by a downgrade, मतलब आपका असेंडिंग ग्रेडियंट डिसेंडिंग दोनों दे रखा है, and the rate of change of the grade is 0.2% per 20 meter chain, then the length of the vertical curve. जल्दी से बताइए, इसमें बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताना है आपको। यहाँ पे चेंज इन ग्रेड आपको निकाल लो, एन की value N one minus N two कितना दिया हुआ है, N one N two one point five minus minus descending है point five, that is two percent, right. और आपको पॉइंट टू परसेंट पर ट्वेंटी मीटर आपको चेन दे रखा है, ठीक है, ट्वेंटी मीटर के लिए पॉइंट टू परसेंट, तो वन परसेंट के लिए कितना हो जाएगा, कितना लेंथ हो जाएगी फॉर वन परसेंट चेंज के लिए, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई पॉइंट टू, और टू परसेंट के लिए अगर आपको निकालना है, टू परसेंट के लिए निकालना है तो टू परसेंट के लिए कितना हो जाएगा, twenty divided by point two into two, simple कितना हो जाएगा ये यार, ये कट जाएगा दस, दो सौ, दो सौ मीटर लेंथ आ जाएगी यहाँ से, ठीक है। Thank you so much Manikant, Hariom Shah. Hand calculation को फास्ट करने के लिए मैनुअली कैलकुलेशन ही करिए, तभी फास्ट हो पाएगी। नहीं करोगे, हमेशा कैलकुलेटर यूज़ करोगे, धीरे धीरे और ज़्यादा डिग्रेड होता जाएगा। आप ये मत सोचा करो, देखो हैंड कैलकुलेशन इंप्रूव करने का सबसे बेस्ट तरीका बताऊं, आप कभी भी ये मत सोचो कि एग्जैक्ट आंसर निकालना है मुझे, आपको बस इतना सोचो कि जितनी जल्दी हो सके फास्ट करके अप्रॉक्सीमेट आंसर निकाल के मुझे आगे बढ़ना है प्रैक्टिस करते समय, तो आप धीरे धीरे यूज टू हो जाओगे, ज़रूर होंगे सेलेक्ट, आप ज़रूर होंगे, आप पढ़िए बस मेहनत करके। Next, a gonic line is a line joining points having, a gonic line कैसी लाइन होती है, line joining points having zero declination, minimum declination, maximum declination, same declination. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है यार। आइसोगोनिक हो, आइसो का मतलब होता है सिमिलर, आइसोगोनिक हो तो सेम डेक्लिनेशन, एंड अगोनिक लिखा हो जीरो डेक्लिनेशन। A option is absolutely correct है। वो तो है ही, कैलकुलेटर की तो लत लगाई जाती है इंजीनियरिंग में आपको। The true length of a line is known to be 200 meter. When the this is measured with a 20 meter tape, uh, tape, the length is 200.8. L dash is given here 200.8 meter and capital L is also given 20 meter, right? The correct length of the 20 meter tape is, you have to find the L dash, capital L dash.
Given the true length of the line is twenty two hundred metre. ये सारा चीज़ें दिया हुआ है, बस केवल मल्टीप्लाई करो और निकालो, सीधे सीधे आपको आंसर निकालना है। जल्दी से बताइए कितना आंसर आ रहा है। Two hundred point eight into L dash, wrong into wrong equal to true into true, two hundred into twenty. यहाँ से एल डैश की वैल्यू आपको पता चल गया कितनी आएगी, नाइनटीन पॉइंट नाइन टू आपका आंसर आ रहा होगा। A option is correct, A option is absolutely correct. Question number thirty two का ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। अब यहाँ पे भी कई लोग सोचेंगे सर यहाँ कैलकुलेशन तो टफ है, बिल्कुल टफ है कैलकुलेशन। कोई देख के अगर कहे कि बिना कैलकुलेटर के आसान है, ऐसा है वैसा है, नहीं टफ है। क्यों? आपको ये पता चल रहा है कि उन बीस से तो कम आंसर आएगा, क्योंकि ये देखो दो सौ इंटू बीस डिवाइडेड बाई टू हंड्रेड पॉइंट एट। अब ऐसे क्वेश्चंस को कैसे कैलकुलेट करोगे? अपना जब कैलसी नहीं होगा भाई तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। दिमाग क्या लगाना है आपको, बस सीधे सीधी बात आपको क्या करनी है कि आप कैसा कुछ भी ऐसा अरेंजमेंट करिए, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे क्या अरेंजमेंट कर सकते हो, इसको दो सौ आठ कर दो, यहाँ पे एक जीरो बढ़ा दो, राइट कर दिया, ये दो हज़ार आठ हो गया, दो हज़ार आठ हो गया, और ऊपर एक जीरो इधर ले लो दो हज़ार, दो हज़ार हो गया इधर, और इधर दो हज़ार आठ है, ऊपर कितना बचा उधर बीस बचा, राइट, इधर बीस बचा, इधर दो हज़ार आ गया, एक जीरो बढ़ाया था आपने। अब देखा कि दो हज़ार आठ से ये कट रहा है, नहीं कट रहा है, आप एक जीरो और ले लो इसमें, बीस हज़ार ले लो। अब तो इसको भाग दे सकते हो, अब इसको कटा सकते हो, टू से भी कटा सकते हो, थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगा, राइट। इस तरीके से आप कैलकुलेशन थोड़ा बहुत करेंगे तो आपको थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा बेनिफिट इस तरीके से मिलेगा कैलकुलेशन करोगे। और जब आपको लगे कि एक बार में कटाना है, अब एक हज़ार चार हो गया, एक हज़ार चार से डायरेक्टली उसको काट सकते हो तो डायरेक्ट काट दो, मन करे तो और शॉर्ट कर लो, थोड़ा सा और शॉर्ट कर लो, कैलकुलेट होगा। तुक्का मारोगे गलत होगा, तुक्का मारोगे गलत होगा। यहाँ पे तुक्का मारने वाला क्वेश्चन ही नहीं है। यहाँ पे ये भी आंसर आपको लगेगा कि ये भी हो सकता है, बीस से कम ये भी हो सकता है, और नाइनटीन पॉइंट नाइन एट है, नाइनटीन पॉइंट नाइन टू है, बहुत ज़्यादा क्लोज आंसर है, ठीक है। बहुत सारे तरीके होते हैं शॉर्ट कैलकुलेशन के, बहुत सारे तरीके होते हैं। कई बार आपको दिखता है ना कि जैसे मान लो point eight seven divided by point कुछ भी दिख रहा है, मान लो एग्जांपल के तौर पे पॉइंट फोर सिक्स इस तरीके से दिख रहा है, तो पॉइंट एट सेवन को पॉइंट नाइन ले लो, इसको आप पॉइंट फाइव ले सकते हो, ठीक, पॉइंट फोर सेवन को पॉइंट फोर सिक्स को पॉइंट फाइव लेके कैलकुलेट करके आंसर अपना निकाल सकते हो। अप्रॉक्सीमेशन अप्रॉक्सीमेशन यूज़ करते हैं ताकि हमारा कैलकुलेशन ईजी हो सके, ऐसा नहीं कि इसलिए नहीं कि हम उसी में उलझे रह जाएं।
Thank you, thank you so much. देखिए next, an observed an observer standing on a deck of a ship just see the top of a lighthouse which is 30 meter above the sea level. If the height of the observer's eye is 10 meter above the sea level, then the distance between the observer from the lighthouse will be nearly. दोनों के हाइट दे रखा है, दोनों से डी वन डी टू निकाल लो, three point eight five five formula लगाओ, क्या हो जाएगा, D one equal to three point eight five five under root H, H की वैल्यू, एच वन की वैल्यू थर्टी रख दो, डी टू की value three point eight five five under root ten, ten height है इसकी, इसकी इतनी है, दोनों को D one plus D two आप जोड़ देंगे, पढ़ाया है बताया है मैंने यूट्यूब पे। डी की वैल्यू आप निकाल लेंगे, डी की वैल्यू कितनी आ रही है, डी की वैल्यू आ जाएगी thirty three point three, thirty three point three आ रहा होगा आपका आंसर किलोमीटर, राइट। नेक्स्ट अगला question, the property of autogenously curved from automobiles are given by, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का answer. The property of autogenously curved from for automobile are given by, the property of autogenously curved, जिसमें ड्राइवर को एफर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, आज अपने आप व्हीकल जो है without any tractive additional tractive effort घूमते हुए उतरती जा रही है, ऐसे कर्व को हम क्या बोलेंगे, that curve is known as Bernoulli lemniscate. C option is correct, यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। ये जो ऑटोजीनियसली कर्व लिखा हुआ है ना, इसका यही मतलब है कि बहुत without any tractive effort vehicle आराम से मूव कर रही है उस ट्रैक पे, ठीक है। Next, which one of the following statement best defined a level surface, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो लेवल सरफेस को अच्छी तरीके से डिफाइन कर रहा है, पढ़िए एक बार, बताइए। बड़े क्वेश्चंस को, ऑप्शंस को देख के घबराना नहीं, बहुत आसान होते हैं वो तो, उसमें सारा आंसर भी छुपा होता है। A horizontal surface, every element which is normal to the plumb line. Horizontal surface बोल दिया पहली बात तो लेवल सरफेस को हॉरिजॉन्टल सरफेस नहीं बोल सकते हैं। Curved surface, every element of the which is perpendicular to the spheroidal surf shape of the earth. A plane surface which is perpendicular at the all point to the direction of the gravity. A curved surface which is perpendicular to the direction of gravity at every point. बिल्कुल ये कर्व्ड सरफेस ही होता है। लेवल सरफेस क्या होता है, अर्थ के पैरेलली, अर्थ के पैरेलली जितने भी सरफेस बनेंगे, जैसे ये अर्थ है मान लो, और इसके पैरेलल जितने भी सरफेसेस होंगे, जितने भी सरफेसेस होंगे, इन सभी को हम क्या बोलेंगे, लेवल सरफेस बोलेंगे। अर्थ के पैरेलल मतलब मीन स्फेरॉइडल सरफेस के पैरेलल, लेकिन इसमें जो भी हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, लिखा है ना curved surface which is perpendicular to direction of gravity at every point. इसके हर पॉइंट पे हम लोग डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी की बात करेंगे तो वो क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। हर पॉइंट पे डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी क्या होगी, perpendicular. D option is correct, D option is absolutely correct, ठीक है, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए, तो आज मैंने जैसा आपको बताया था कि आज हम लोग करेंगे क्वेश्चंस केवल 35, और आज सभी ने थर्टी, 35 क्वेश्चन में पार्टिसिपेट करा, बहुत अच्छा लगा। आपको कल वाले सेशन में मैं करा दूंगा, इसमें surveying के जो थोडोलाइट का पोर्शन है उसके बाद आपकी surveying एंड हो जाएगी, राइट। तो थ-, surveying एंड होने के बाद देखते हैं फिर कौन-कौन से सेशन आपके लिए लेके आ रहा हूँ यूट्यूब पे। सब्जेक्ट नहीं तो आपको कुछ ना कुछ डोजेज या फिर आपके लिए कुछ अलग से एडिशनल टॉपिक्स डेली लेकर आऊँगा, आपको कराऊंगा। हरिओम ऑनलाइन क्लासेस देखो यार, हर आदमी के लिए अच्छा हो सकता है अगर वो इफेक्टिव वे में पढ़े। इफेक्टिव वे में पढ़ने का मतलब क्या है कि रेगुलर रहे, ऐसा ना लगे, ऐसा ना लगे उसको कि हाँ मतलब पंक्चुअल नहीं है कि चलो आज नहीं देखते हैं, दो दिन नहीं देखते, तीन दिन, अगर जो बैक गैप आएगा ना इसमें वो उसको पीछे करता जाएगा। तो पंक्चुअलिटी होनी चाहिए, डिटर्मिनेशन आपके अंदर होना चाहिए तो, तो बेस्ट है, टाइम भी बचता है, हर चीज़ हर तरीके से बेस्ट है, ठीक है। तो thank you so much guys, जो भी बच्चे जुड़े सेशन में पार्टिसिपेट किए हैं सभी का शुक्रिया। मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट क्लास में, बिल्कुल सॉइल के मैराथन भी लाऊंगा, ठीक है। चलिए, और बाकी जो भी न्यू स्टूडेंट हैं जिनको भी बैचेस वगैरह ज्वाइन करने हैं ज्वाइन कर सकते हैं। पेड बैचेस को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सिंपल सा फॉर्मेट है, लिंक पे क्लिक करिए। Civil Engineering का महापैक ही ज्वाइन करिएगा, मैं यही रिकमेंड करता हूँ सभी स्टूडेंट को। 12 मंथ की वैलिडिटी के साथ लीजिएगा, लगभग 3500 का मिलेगा ये आपको। इसमें आपको जितनी भी क्लासेस होंगी सब क्लासेस मिलेंगी, जो नए बैच आएंगे ssc JE के या फिर अदर JE एग्जामिनेशन के, वो सब कुछ इसमें रहेंगे, ठीक है। चाहे ssc JE का बैच हो या फिर आरआरबी का बैच हो, जो भी बैच आएंगे वो सब इसी में मिल जाएंगे आपको, इंक्लूड होंगे। 12 महीने तक आपके पास वैलिडिटी रहेगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी, technical non technical test series सब कुछ। 3500 रुपये में ज्वाइन करने से पहले Y two nine three coupon code use करिएगा। एप्लीकेशन से डाउनलोड करके ज्वाइन करोगे अगर अड्डा 24/7 का, तो वहाँ से आपको डिस्काउंट 1% का एडिशनल मिल जाता है। और कूपन यही है Y two nine three, इसी कूपन कोड को यूज़ करके आपको बैचेस को परचेज करना है, ठीक है, पेमेंट से पहले। Okay, thank you so much, good night सभी को। ओके, मिलते हैं, bye bye, take care, next class में।